नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Daily Current Affairs में। दोस्तों आज की वीडियो है 17 सितंबर 2024 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर के बारे में। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो का क्वेश्चन नंबर एक, देश की पहली वंदे मेट्रो का उद्घाटन किस राज्य में हुआ है? तो जो देश की पहली वंदे मेट्रो ट्रेन है तो इसका उद्घाटन गुजरात में किया गया। सी ऑप्शन इसका सही जवाब है। डिटेल जान लेते हैं। तो भारत की पहली वंदे मेट्रो सेवा का नाम बदलकर नमो भारत रैपिड रेल, तो इसका नाम अब बदल दिया गया है और नमो भारत रैपिड रेल कर दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 16 सितंबर को भुज और अहमदाबाद, तो गुजरात के भुज और अहमदाबाद के बीच चलने वाली इस सेवा का वर्चुअली शुभारंभ किया है। गुजरात के भुज और अहमदाबाद के बीच चलने के लिए तैयार वंदे मेट्रो का नाम उद्घाटन से कुछ घंटे पहले बदल दिया गया। तो अब इसका नाम है नमो भारत रैपिड रेल और पहले इसका नाम था पहले इसका नाम था वंदे मेट्रो। इसका नाम कुछ ही देर पहले बदला है नमो भारत रैपिड रेल। तो ये रे, रेल है और इसका जो उद्घाटन किया गया है गुजरात में भुज और अहमदाबाद के बीच ये चलेगी। क्वेश्चन नंबर टू, हाल ही में किस विभाग को राजभाषा कीर्ति पुरस्कार प्रदान किया गया? तो राजभाषा कीर्ति पुरस्कार प्रदान किस विभाग को किया गया? प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग। डी ऑप्शन इसका सही जवाब है। तो प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग को राजभाषा कीर्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। डिटेल जान लेते हैं। तो हाल ही में हिंदी दिवस समारोह और अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन, इसके दौरान प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग को राजभाषा कीर्ति पुरस्कार प्रदान किया गया। जो राजभाषा कीर्ति पुरस्कार है तो इसे हर वर्ष प्रदान किया जाता है। ये पुरस्कार गृह मंत्रालय के राजभाषा विभाग द्वारा प्रदान किया जाता है और ये राजभाषा के क्षेत्र में उत्कृष्ट काम करने वाले विभागों, मंत्रालयों, बैंकों और उपक्रमों को दिया जाता है। इसे हिंदी दिवस समारोह और अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन के अवसर पर दिया जाता है। इस बार का जो राजभाषा कीर्ति पुरस्कार है किसे दिया गया? प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेल्जियम इंटरनेशनल 2024 में महिला सिंगल्स मुकाबला जीतकर किसने अपना पहला सीनियर अंतर्राष्ट्रीय खिताब हासिल किया है? तो किसने किया है? तो इन्होंने किया है। नाम है अनमोल खरब। तो अनमोल खरब ने बेल्जियम इंटरनेशनल 2024 में महिला सिंगल्स मुकाबला जीतकर पहला सीनियर अंतर्राष्ट्रीय खिताब हासिल किया है।
तो भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी अनमोल खरब, तो अनमोल खरब ने बेल्जियम इंटरनेशनल 2024 में महिला सिंगल्स मुकाबला जीतकर अपना पहला सीनियर अंतर्राष्ट्रीय खिताब हासिल किया है अनमोल खरब ने। क्वेश्चन नंबर फोर, विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। तो विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस के रूप में मनाया जाता है। डिटेल जान लेते हैं। तो ओजोन है ओ थ्री। तो प्रतिवर्ष 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है और इसका उद्देश्य है लोगों में ओजोन परत के क्षरण के बारे में जागरूकता फैलाना है। ये दिन ये दिन मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है तो इसकी याद में 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जिसे उन्नीस सौ सतासी में अपनाया गया था और उन्नीस सौ नवासी में इसे लागू किया गया। ये ओजोन क्षयकारी पदार्थों की खपत और उत्पादन को सीमित करता है। जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है ये सभी देशों को ओजोन क्षयकारी जो पदार्थ होते हैं इनकी खपत और उत्पादन को सीमित करने के लिए नीति लाई गई थी। थीम क्या है ओजोन दिवस की 2024 की? तो Montreal protocol advancing climate action. पहला जो विश्व ओजोन दिवस है ये वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में 1994 में मनाया गया था। पहली बार 1994 में विश्व ओजोन दिवस मनाया गया था। हर साल 16 सितंबर को मनाया जाता है विश्व ओजोन दिवस। ओ थ्री के बारे में जान लेते हैं, ओजोन के बारे में। तो ये ऑक्सीजन के तीन परमाणु से बनी एक गैस है। ओ थ्री इस प्रकार की एक गैस है, ऑक्सीजन के तीन परमाणु से मिलकर ये बनती है और ये पृथ्वी के वायुमंडल के दो मुख्य क्षेत्रों में पाई जाती है, समताप मंडल और क्षोभ मंडल में। ओजोन परत का काम क्या है? पृथ्वी को सूर्य की हानिकारक पराबैंगनी किरणों से बचाना। क्वेश्चन नंबर फाइव, कौन सा शहर उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा पर्यटन केंद्र बनकर उभरा है? तो कौन सा शहर है जो कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा पर्यटन केंद्र बनकर उभरा है? तो ये बन गया है अयोध्या नगरी। तो अयोध्या नगरी, अयोध्या उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा पर्यटन केंद्र बनकर उभरा है। तो रामनगरी अयोध्या ने वाराणसी को पीछे छोड़ते हुए उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा पर्यटक आकर्षण बनने का गौरव हासिल कर दिया है। इस साल के पहले छह महीनों में अयोध्या में 11 करोड़ देसी और विदेशी पर्यटक पहुंचे, जबकि वाराणसी में पहुंचे हैं चार दशमलव छह एक करोड़ पर्यटक पहुंचे हैं वाराणसी में और अयोध्या में पहुंचे हैं 11 करोड़। तो इस प्रकार अयोध्या बन गया है उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा पर्यटन केंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, Kalvari submarine escape training facility Vinayatra, तो विनेत्र को किस जहाज में शामिल किया गया? जो Kalvari submarine escape training facility Vinayatra है तो इसे आईएनएस सातवाहन में शामिल किया गया है। तो डी ऑप्शन आईएनएस सातवाहन। तो हाल ही में Kalvari submarine escape training facility Vinayatra को आईएनएस सातवाहन विशाखापत्तनम में शामिल किया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाल ही में भारत ने टाइफून यागी से प्रभावित देशों की मदद के लिए कौन सा ऑपरेशन लॉन्च किया? तो भारत ने कौन सा ऑपरेशन लॉन्च किया है? तो ऑपरेशन, ऑपरेशन सद्भाव। तो ऑपरेशन सद्भाव लॉन्च किया है भारत के द्वारा। ऑपरेशन सद्भाव लॉन्च किया गया है टाइफून यागी से प्रभावित देशों की मदद के लिए। डी ऑप्शन इसका सही जवाब है। डिटेल जान लेते हैं। तो भारत ने टाइफून यागी से प्रभावित म्यांमार, लाओस और वियतनाम इन देशों की मदद के लिए ऑपरेशन सद्भाव लॉन्च किया है। ऑपरेशन सद्भाव भारत की act east policy, India act east policy के अनुरूप है। तो जो ऑपरेशन सद्भाव है तो इस पॉलिसी के अंतर्गत है ये। India act poli-, India act east policy क्या है? तो ये विभिन्न स्तरों पर विशाल एशिया प्रशांत क्षेत्र के साथ आर्थिक, सामरिक और सांस्कृतिक संबंधों को बढ़ावा देने की एक कूटनीतिक पहल है। टाइफून यागी ये दक्षिण चीन सागर में विकसित हुआ था और इसे इस वर्ष बेरिल के बाद दुनिया का दूसरा सबसे शक्तिशाली उष्णकटिबंधीय चक्रवात माना जा रहा है। इसे जापान मेट्रोलॉजिकल एजेंसी जेएमए द्वारा यागी नाम दिया। तो जो ये नाम दिया गया है यागी, ये जेएमए के द्वारा इसे यागी नाम दिया गया है। क्वेश्चन नंबर एट, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट अंपायर बनने वाली पहली पाकिस्तानी महिला कौन है? तो जो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट अंपायर बनने वाली पहली पाकिस्तानी महिला कौन बन गई है? सलीमा इम्तियाज। तो सलीमा इम्तियाज को ये गौरव प्रदान हुआ है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट अंपायर बनने वाली पहली पाकिस्तानी महिला। क्वेश्चन नंबर नाइन, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने किस विश्वविद्यालय में डिजिटल टावर का उद्घाटन किया? तो डिजिटल टावर का उद्घाटन किस विश्वविद्यालय में किया गया? तो सही जवाब है रामदेव बाबा विश्वविद्यालय। डी ऑप्शन इसका सही जवाब है। तो उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने 15 सितंबर को महाराष्ट्र के नागपुर में रामदेव बाबा विश्वविद्यालय में डिजिटल टावर का उद्घाटन किया है। क्वेश्चन नंबर 10, चौथी दक्षिण एशियाई जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप कहाँ आयोजित की गई? तो जो चौथी दक्षिण एशियाई जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप है तो ये इसे तमिलनाडु में आयोजित किया गया। सी ऑप्शन इसका सही जवाब है। डिटेल जान लेते हैं। तो चौथी दक्षिण एशियाई जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 11 से 13 सितंबर 2024 तक जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम चेन्नई तमिलनाडु में आयोजित की गई थी। पहली जो दक्षिण एशियाई जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप है ये नवंबर 2007 में श्रीलंका में आयोजित की गई थी। दूसरा संस्करण हुआ इसका नवंबर 2013 में रांची में आयोजित किया गया था और तीसरा जो संस्करण है वो मई 2018 में कोलंबो श्रीलंका में आयोजित किया गया था। दक्षिण एशियाई एथलेटिक्स महासंघ के सभी सात देश भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, मालदीव, बांग्लादेश, भूटान और नेपाल, इन्होंने चौथी दक्षिण एशियाई जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भाग लिया। तो सभी सातों देशों ने भाग लिया इसमें और भारत ने 48 पदक जीतकर पदक तालिका में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। 48 पदकों में 21 स्वर्ण पदक, 22 रजत और 5 कांस्य। दूसरे नंबर पर रही, रही है श्रीलंका की टीम। तो श्रीलंका की टीम ने 35 पदक, जिसमें 9 स्वर्ण, 9 रजत और 17 कांस्य पदक जीते हैं। इसी के साथ ये दूसरे स्थान पर रही है और बांग्लादेश ने 3 कांस्य पदक जीतकर तीसरा स्थान प्राप्त किया है। तो दोस्तों ये हो गए आज 17 सितंबर 2024 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर और ये सभी नोट्स आपको मिल जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल में, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आप डिस्क्रिप्शन से हमारे टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको डेली अपडेट किया जाता है। आशा करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आ रही। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने अधिक से अधिक दोस्तों के इस वीडियो को शेयर कीजिए और अगर आप पहली बार चैनल में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।